नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका 3ds max tutorial के नेक्स्ट लेसन में। इस लेसन में आज मैं आपको बताने वाला हूँ हिंज फ्रॉम एजिस क्या होता है इन एडिट पॉली। जब आप एडिट पॉलीगन करते हैं तो हिंज फ्रॉम एजिस कैसे होता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। मान लो मुझे एक कप बनाना है, तो कप बनाने के लिए मैंने एक, अ, सिलेंडर लिया है। यहाँ पे सिलेंडर लेने के बाद मैं इसके सेगमेंट्स को इंक्रीज करता हूँ, मैं इसके रेडियस को इंक्रीज कर सकता हूँ, हाइट को इंक्रीज कर सकता हूँ। थोड़ा हाइट के सेगमेंट मैं थोड़ा इतना रखता हूँ, कैप सेगमेंट के लिए नहीं है, और साइड सेगमेंट मैंने कुछ इस तरीके से रखे हैं। यहाँ पे कुछ ऐसे मैं इस चीज़ को यहाँ पे यूज़ करता हूँ। तो ये करने के बाद मैं इसको राइट क्लिक करूँगा, कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली, और मैं इस वाले फेस को डिलीट करता हूँ ताकि मेरे पास कप टाइप में शेप आए, और इसको मैं प्रोवाइड करता हूँ शेल ताकि मेरे को थिकनेस नज़र आए कुछ इस तरीके से। और सेल प्रोवाइड करने के बाद मैं इसे convert to editable poly again कर देता हूँ। अब हिंज फ्रॉम एजिस क्या होता है कि मान लो मेरे को एक हैंडल लगाना है यहाँ पे, तो मैं क्या करूँगा, मैं एक पॉलीगन को सिलेक्ट करता हूँ। ऐसे मैंने एक पॉलीगन को सिलेक्ट किया। अब मैं चाहता हूँ इस पॉलीगन को एक्सट्रूड करना बट इन राउंड शेप, कुछ इस शेप में चाहता हूं मैं इसे एक्सट्रूड करना। अगर मैं नॉर्मल इसे एक्सट्रूड करता हूं तो वो तो कुछ इस तरीके से एक्सट्रूड होगा, बट मैं चाहता हूं इसको इस तरीके से एक्सट्रूड करना राउंडेड वे में। तो मैं इसके लिए क्या करूंगा, मेरे पास एक ऑप्शन है hinge from edge. Hinge from edge पे आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन होता है किस एंगल में एक्सट्रूड करना है, एक है कितने सेगमेंट चाहिए, बट अब मुझे कोई एक एज सेलेक्ट करनी पड़ेगी जिसके, जिसको मैं सेंटर ऑफ रोटेशन लेके उसको कंप्लीट, अ, जो पॉलीगन है मैंने सेलेक्ट किया है उसके अराउंड वो रोटेट हो पाए। तो यहाँ पे है पिक हिंज, पिक हिंज पे क्लिक करें और कोई भी हिंज आप पिक कर सकते हो। मान लो मैंने ये मिडल वाली हिंज पिक की है, और नहीं मैंने ये सिलेक्ट किया, इस पे क्लिक किया पिक हिंज पे, और मैंने इसको सिलेक्ट किया। अब देखो अगर मैं अब इसे वैल्यू देता हूँ एक्सट्रूजन की, यहाँ पे कितने एंगल पे एक्सट्रूड चाहिए, बट ये स्ट्रेट हो रहा है। अगर मैं इसके सेगमेंट्स को इंक्रीज करता हूँ तो आप देखेंगे ये राउंड होके आपका चलेगा। ये इस हिंज के अकॉर्डिंग अपने आप को रोटेट कर रहा है। ये देखो कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से ये इसको यहाँ पे, अ, रोटेट कर रहा है इस चीज को। मान लो मैंने हिंज को पिक हिंज पे क्लिक करके मैंने इस वाली हिंज को पिक किया, मान लो मैंने हिंज को क्लिक किया और मैंने इस वाली हिंज को पिक किया, तो वो उस हिंज को as a centre of rotation लेके उस हिंज के चारों तरफ इस चीज को रोटेट करेगा। मान लो मैं अगर पिक हिंज ये वाली करता हूँ, ये मैंने सिलेक्ट किया पिक हिंज और ये वाली सिलेक्ट की, ये मैंने पहले इसको सिलेक्ट किया, पिक हिंज पे क्लिक किया, और आप ये वाली हिंज सेलेक्ट कर सकते हैं। तो वो उस हिंज के चारों तरफ अपने आप को रोटेट करेगा और जितनी वैल्यू दोगे वो उसी तरीके से इस चीज को यहाँ पे राउंडेड शेप में लेके आएगा। तो अभी आप इसको क्या कर सकते हैं, मैंने इसको सिलेक्ट किया, पिक हिंज, और यहाँ पे मैंने इस चीज को क्लिक किया तो वो इसके चारों तरफ रोटेट करेगा और मैं इसको एक एंगल दे सकता हूँ कुछ इस तरीके से। अब देखो, अब ये इससे अटैच नहीं होगा, तो अटैच नहीं होने से क्या होगा कि अगर मैं इसको यहाँ पे मान लो मैं इसको करता हूँ ऐसे, मैंने, मैंने इस तरीके से किया और मैं अगर ओके करता हूँ और अब मैं इसमें टर्बो स्मूथ लगाता हूँ, तो अगर आप ध्यान से देखोगे ये वाला पोर्शन तो अटैच हो गया अच्छे से, बट ये वाले पोर्शन कुछ इस तरीके से रिएक्ट करेगा। मैं इस पोर्शन को भी चाहता हूँ इस तरीके से इस चीज से अटैच हो जाए, तो मैं क्या करूंगा, इसको बेसिकली टर्बो स्मूथ को यहाँ से पहले एडिट पॉली पे जाऊंगा और एडिट पॉली पे जाने के बाद मैं एक बार अंडू करता हूँ इस चीज को। मैंने अंडू किया, मैंने दोबारा से यहाँ पे पिक फ्रॉम हिंज किया, ये मैंने हिंज लिया, इसकी वैल्यू को हल्का सा कम करके ओके किया और ये वाला POLYGON मेरा ऑलरेडी सिलेक्ट है, कंट्रोल प्रेस करके मैं इस POLYGON को सिलेक्ट करूंगा और मैं कर दूंगा इसे ब्रिज। अब देखो ये आपका ब्रिज हो गया और वो उससे अटैच हो गया। अब अगर आप यहाँ पे टर्बो स्मूथ लगाते हो तो इस तरीके से आप अपने कप को यहाँ पे शेप दे सकते हो। उसके बाद की फर्दर एडिटिंग है, कैसे आप अंदर की चीजें करते हैं। अब ये नॉर्मल मैंने हिंज फ्रॉम एज समझाने के लिए आपको ये बना के बताया है। और भी बहुत कुछ हम इसकी हेल्प से कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल इसकी हेल्प से हमें क्या करना है, मान लो मेरे पास एक बॉक्स है, मान लो मैं टॉप पे गया और एक बॉक्स मैंने, एक वॉल है मेरे पास कुछ इस टाइप की, और मैंने क्या किया, इसको right click convert to editable poly, और मैंने इस एज को और इस एज को सिलेक्ट करके राइट क्लिक और कनेक्ट किया और मैंने इसको नीचे कर दिया। और मैं अब इस पोर्शन को सिलेक्ट करके राइट क्लिक और एक्सट्रूड कर देता हूँ यहाँ पे, कुछ मान लो मैंने इतना एक्सट्रूड किया और मैं इस वाली एज को सिलेक्ट करके बैक स्पेस डिलीट कर देता हूँ। क्लियर है? अब मैं चाहता हूँ इस वाले पोर्शन को इधर की तरफ रोटेट करके चलाना 90 डिग्री पे, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, इस वाली एज को सिलेक्ट कर सकते हो और उसके बाद लो हिंज फ्रॉम एज और यहाँ पे पिक हिंज पे क्लिक करके ये वाली हिंज आप सिलेक्ट कर सकते हो। पिक हिंज पे क्लिक किया और इस वाली एज को आप सिलेक्ट करें। अब आप इसको एंगल दे सकते हो यहाँ पे 90 डिग्री और 90 डिग्री देने के बाद आप इसे यहाँ से फिलेट कर सकते हो, सेगमेंट प्रोवाइड कर सकते हो। अब ये यहाँ पे आ गया, फिनिश, राइट क्लिक। अब इसे आप एक्सट्रूड कर सकते हैं जितना आपको एक्सट्रूड करना है। तो इस कुछ इस तरीके से आपका ये वाली शेप बन जाएगी। सोफा वगैरह अगर आपको ऐसी शेप में बनाना है कुछ भी, तो इस वाली शेप में आप इस चीज़ को यूज कर सकते हैं। और है कि अगर आपको मान लो इस टाइप की कोई स्टॉल डिजाइन करने हैं कि यहाँ से एक मैंने यहाँ पे रेक्टेंगल लिया या बॉक्स लिया, उसको यहाँ से 90 डिग्री पे रोटेट करके आगे एक्सट्रूड करना है, फिर उधर की साइड फिर 90 डिग्री पे रोटेट करके इसको नीचे की तरफ एक्सट्रूड करना है। इस तरीके के कोई आपको डिजाइन बनाने हैं स्टॉल डिजाइन में, कुछ इस तरीके की डिजाइनिंग करनी है, कुछ इस तरीके की डिजाइन करनी है, तो ये सब चीजें आप इसकी हेल्प से कर सकते हैं। जैसे मैंने ये बनाया, इसी तरीके से आप एक यहाँ पे बॉक्स बनाएं, या आपने कोई भी एक बॉक्स लिया, प्रॉपर्टी पे जाके मैं क्या करता हूँ, इसकी लेंथ को 50 कर देता हूँ, हाइट को 50 कर देता हूँ, ठीक है। ये मेरी लेंथ है, यहाँ पे लेंथ को 200 कर देता हूँ, कुछ ऐसे। Right click, convert to editable poly. अब मैं इसके इस फेस को सिलेक्ट करता हूँ, इसको मुझे राउंड करके ऊपर की तरफ लेके जाना है, राउंड करके मेरे को उधर की तरफ लेके जाना है। तो मान लो इसको मैंने सिलेक्ट किया, हिंज फ्रॉम एज पे क्लिक किया, हिंज पिक करता हूँ, मान लो ये वाली हिंज पिक की और इसको करता हूँ 90 डिग्री और सेगमेंट इतने प्रोवाइड करता हूँ। फिनिश किया, राइट क्लिक और कर देता हूँ एक्सट्रूड। ये मान लो मैंने इतना इसको एक्सट्रूड किया, क्लियर है, कुछ इस तरीके से। फिनिश किया, फिर हिंज फ्रॉम एज पे क्लिक किया, फिर आप बाहर क्लिक कर सकते हैं, पहले आप पिक कर सकते हैं, यहाँ पे अगर प्रॉब्लम हो तो पहले आप हिंज पिक कर सकते हैं, फिर इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। Finish, right click, extrude, clear है। अब अगर आप दोबारा से इसे पिक हिंज फ्रॉम एजेस करेंगे तो वो उस तरीके वही पुराने वाली वैल्यू लेगा, तो उसके लिए पहले आप बाहर क्लिक करें ताकि आपका पॉलीगन डीसिलेक्ट हो जाए, फिर आप यहाँ से पिक कर लें हिंज को और फिर पिक कर लें इसे, ओके, और उसके बाद कर दें एक्सट्रूड, कुछ इस तरीके से। यहाँ से अभी ऊपर आना है तो दोबारा सेलेक्ट करें, बाहर क्लिक करें, पहले पिक कर लें एज और फिर पिक कर लें ये, ओके, और उसके बाद कर दें एक्सट्रूड, कुछ इस तरीके से। क्लियर है। आप दोबारा से आप इसे हिंज फ्रॉम एजेस यहाँ से भी कर सकते हैं राइट क्लिक करके, पहले आप पिक कर ले अब इसकी हिंज को और फिर ये पिक करें, ओके, और उसके बाद आप कर दें एक्सट्रूड, कुछ इस तरीके से। फिर आपने पिक किया, फिर बाहर क्लिक किया, पिक फ्रॉम हिंज ये आपने सेलेक्ट किया, ओके, और फिर कर दें आप इसे एक्सट्रूड। तो कुछ इस तरीके से आप अपने प्रोफाइल को क्रिएट यहाँ पे कर सकते हैं। अगर इस टाइप का कोई भी प्रोफाइल आपको बनाना है जो आपका कंटिन्यूस लाइन से इस तरीके से होके निकलता है, तो उस टाइप के आपके जितने भी स्टॉल्स हैं वो सब आप इजीली डिज़ाइन कर सकते हैं। या फिर कोई होम का एक्सटीरियर पार्ट होता है उसको आपको डिज़ाइन करना है तो वो भी आप इजीली इस चीज़ से डिज़ाइन कर सकते हैं। ऐसे कनेक्ट करके, एक्सट्रूड करके, हिंज फ्रॉम एजेस करके ही आप इन सब चीज़ों को ईजिली कर सकते हैं। So thank you so much दोस्तों वीडियो देखने के लिए। प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और अगर किसी ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल पे जाएं, दीपक वर्मा सॉफ्टवेयर ट्रेनर, और उस चैनल पे जाने के बाद आप चैनल को सब्सक्राइब करें। Clear? So thank you so much दोस्तों वीडियो देखने के लिए। और अगर और भी वीडियो अगर आपको देखनी है ऑटोकैड से related, 3ds Max, Revit architecture से रिलेटेड, तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। प्लीज़ सपोर्ट करें, लाइक करें। Thank you so much.